पिछले कुछ समय से बिहार में होने वाले कैबिनेट विस्तार की चर्चा जोरों पर है और चर्चा जोरों पर इसलिए है क्योंकि इस कैबिनेट विस्तार को लेकर के तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। एक तरफ तो इस बात को आप समझिए कि छह मंत्री पद है जो फिलहाल खाली है और जिसको भरा जाना है, और इस मंत्री पद को लेकर के चर्चा ये चल रही है कि संख्या बल के अनुसार भारतीय जनता पार्टी के हिस्से में कम से कम चार मंत्री पद जाना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ चर्चा ये भी चल रही है कि हो सकता है कि जनता दल यूनाइटेड और भारतीय जनता पार्टी जो है इन सीटों का बंटवारा आपस में बराबर बराबर करे और तीन तीन पदों को बांट दिया जाए। अब आप इस बात को समझिए कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कई तरह के कयास लग रहे हैं और लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं। एक तरफ तो चर्चा ये भी चल रही है कि जो तीन मंत्री पद अगर भारतीय जनता पार्टी को मिलता है तो इस पर किसको किसको भेजा जा सकता है, कौन से समीकरण को साधने का काम किया जाएगा। तो वहीं दूसरी तरफ चर्चा ऐसी चल रही है कि Chirag Paswan का होश उड़ने वाला है। Chirag Paswan के राजनीतिक प्रतिद्वंदी को हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी बिहार कैबिनेट में एंट्री दे दे और फिर Chirag Paswan इस बात से परेशान हो जाएं। अब पूरी खबर क्या है, कौन है वो Chirag Paswan का राजनीतिक प्रतिद्वंदी, इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। सितंबर के अंत में लगभग बिहार का कैबिनेट विस्तार होना है जिसमें रिक्त पदों को भरा जाएगा और उसके अलावे चर्चा ये भी चल रही है कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कई मंत्रियों का टिकट काटा जा सकता है। ऐसे मंत्री जो किसी अन्य बड़े पद पर हैं उनका टिकट काटा जा सकता है, या फिर ऐसे मंत्री जो अपना काम सही ढंग से नहीं कर रहे हैं उनका टिकट काटा जा रहा है। लेकिन टिकट काटने वाले चीजों की चर्चा हम बाद में करेंगे। पहले हम ये बता दें कि अगर तीन सीट भाजपा को मिलते हैं तो वो कौन-कौन से समीकरण साधेगी और किस बात की चर्चा चल रही है। चर्चा ये है कि भाजपा को अगर तीन सीट मिलते हैं तो भाजपा जो है इन तीन सीटों पर ऐसा समीकरण बिठाना चाहती है जिससे यादव, राजपूत और अति पिछड़ा तीनों को साध लिया जाए। और इस कारण से इस बात की चर्चा तेज है कि तीन सीटों पर भारतीय जनता पार्टी जो है ये यादव, राजपूत और अति पिछड़ा वर्ग से आने वाले लोगों को मंत्री बना करके मौका दे सकती है। उसके बाद चर्चा ये भी चल रही है कि Chirag Paswan के चाचा Pashupati Paras लगातार एक्टिव हो रहे हैं और हाल ही में प्रिंस राज और Pashupati Paras ने अमित शाह से मुलाकात किया था, बिहार के भाजपा प्रदेश अध्यक्ष से मुलाकात किया था और तब से इस बात की चर्चा चल रही थी कि आखिर ये मुलाकात क्यों हो रही है। और अब इस मुलाकात को लेकर के भी चर्चाएं चल रही हैं, बहस चल रहा है और राजनीतिक बाजार गर्म हो रहा है कि हो सकता है कि Chirag Paswan के राजनीतिक प्रतिद्वंदी जो हैं, उनके भाई जो हैं प्रिंस राज, उसको उनको कैबिनेट में स्थान दे दे भाजपा। और भारतीय जनता पार्टी ये इसलिए करेगी क्योंकि 2020 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने देख लिया था कि Chirag Paswan जब वोट काटने की स्थिति में आ गए थे तो कितना नुकसान एनडीए को हुआ था और इस कारण से भारतीय जनता पार्टी इस बार कोई रिस्क लेना नहीं चाहती है और इस कारण से प्रिंस राज को बिहार की कैबिनेट में ऐड करने की चर्चा चल रही है। उसके अलावा चर्चा ये भी चल रही है कि Pashupati Paras को भी तुरंत किसी राज्य का राज्यपाल बना करके बिहार से बाहर भेज दिया जाएगा और ये सब ये सब सिर्फ इसलिए किया जाएगा ताकि Chirag Paswan की महत्वाकांक्षा बढ़े नहीं। दूसरी चीज कि Chirag Paswan की तरह Pashupati Paras की पार्टी जो है राष्ट्रीय Lok Janshakti Party, वो वोट काटने का आधार ना बन जाए और इस कारण से भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये सब चीजें चल रही हैं। उसके अलावे जिन मंत्रियों का नाम कटने वाला है, जिनका मंत्री पद छिन सकता है, जिनके काम से भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व खुश नहीं है, जिनका परफॉर्मेंस बेहद खराब रहा है, ऐसे में दो व्यक्तियों का नाम चल रहा है, बिहार के खेल मंत्री सुरेंद्र मेहता और गन्ना मंत्री कृष्ण नंदन पासवान। इनका नाम आगे चल रहा है कि इनके ऊपर गाज गिर सकती है और इनका मंत्री पद छीना जा सकता है और छीन करके इन्हीं की जाति या समाज से आने वाले किसी युवा व्यक्ति को थमाया जा सकता है। बाकी अब आप इस बात को समझ लीजिए कि बिहार का कैबिनेट विस्तार सितंबर के अंत तक होना है, लेकिन राजनीति जो है इस चीज को लेकर के खूब हो रही है अभी और खूब चर्चाएं गर्म है कि किसको मौका दिया जाएगा और किससे मंत्री पद छीन लिया जाएगा। चर्चा ये भी कि दिलीप जायसवाल का मंत्री पद छीना जा सकता है क्योंकि अब वो प्रदेश अध्यक्ष बन गए हैं और भारतीय जनता पार्टी जो है एक व्यक्ति एक पद का जो है नियम बना करके रखी है और इस कारण से दिलीप जायसवाल से भी उनका मंत्री पद छीना जा सकता है। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं और Chirag Paswan को साइडलाइन करने के लिए या फिर उनके महत्व को कम करने के लिए प्रिंस राज को जो ऐड करने की बात चल रही है, आपको क्या लगता है कि कितना सही है? अपनी राय कमेंट करके हम तक भेजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।